नमस्कार, स्वागत है आप सभी का sunnice news में। मैं आपके साथ विशाल। बीजेपी उत्तर प्रदेश के चुनावों को लेकर बेहतर प्रदर्शन करने का काम कर रही है। इसी कड़ी में योगी सरकार एक्टिव है और लगातार ऐसे लोगों पर छापा मारने का काम कर रही है जिन लोगों का जुड़ाव दूसरी पार्टियों से है। अब इनकम टैक्स की टीम builder ajay chaudhary के ठिकानों पर छापा मार रही है। अजय चौधरी नोएडा ग्रेटर नोएडा के एक बड़े बिल्डर हैं। अब समझने वाली बात यह है कि अजय चौधरी जिस पर इनकम टैक्स की टीम एक्टिव है वो आखिरकार है कौन और वो समाजवादी पार्टी से कैसे उसके संबंध है। योगी सरकार जिस बिल्डर पर छापा मारने का काम कर रही है वो अजय चौधरी समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष अखिलेश यादव के करीबी माने जाते हैं। अजय चौधरी सिर्फ अखिलेश यादव के करीबी नहीं बल्कि जयंत चौधरी के भी करीबी बताए जाते हैं। अजय चौधरी एक समय पर संजू नागर के नाम से जाने जाते थे। अजय चौधरी ace group के चेयरमैन भी हैं, जो ग्रेटर नोएडा और नोएडा के बड़े बिल्डर ग्रुप के नाम से जाना जाता है। जानकारी के मुताबिक अजय चौधरी साल 2010 से साल 2017 के बीच एक बड़े बिल्डर के रूप में उभरे हैं। योगी सरकार ने कुछ समय पहले भी अजय चौधरी के ठिकानों पर छापेमारी की थी, लेकिन उस दौरान कुछ हाथ नहीं लगा था। बताया जा रहा है कि छापा 40 से ज़्यादा जगहों पर मारा जा चुका है। सूत्रों के अनुसार अजय चौधरी अखिलेश यादव के काफ़ी करीबी दोस्त हैं। कई दिनों से अंदाज़ा लगाया गया था कि यहां छापा मारा जा सकता है। इससे पहले भी कई सपा नेताओं के यहां इनकम टैक्स का छापा मारा जा चुका है। आमतौर पर देखा जाता है कि जब जब चुनाव होते हैं तब तब उस राज्य में इनकम टैक्स और ईडी की टीम एक्टिव हो जाती है। पिछले दिनों से लगातार आ रही तस्वीरों से पता चल रहा है कि आयकर विभाग के निशानों पर पहले समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय सचिव और प्रवक्ता राजीव राय समेत चार अन्य लोग थे। ये सभी सपा से जुड़े हैं और अखिलेश यादव के काफी करीबी हैं। तब IT ने लखनऊ से लेकर मऊ तक छापेमारी की थी। आयकर विभाग की टीम ने लखनऊ के जैनेन्द्र यादव और मैनपुरी में मनोज यादव के घर पर भी छापेमारी की थी। हालांकि तब जानकारी सामने आई थी कि इन्हें यहां से इनकम टैक्स विभाग को कुछ खास हाथ नहीं लगा था। इतना ही नहीं, कन्नौज में अखिलेश यादव के करीबी और एमएलसी पुष्पराज जैन के ठिकानों पर भी छापेमारी की गई थी। इस घटना के बाद सपा अध्यक्ष ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर आयकर विभाग के छापों को चुनावों से पहले दबाव बनाने की कार्रवाई बताया था। लेकिन सवाल एक बार फिर से योगी सरकार पर ही खड़ा हो रहा है कि अगर ऐसे लोगों की लिस्ट आपके पास पहले से थी तो ये छापेमारी के कार्यक्रम पहले ही क्यों नहीं किए गए? क्यों योगी सरकार चुनावों तक इसका इंतजार करती रही?
इसी में सवाल नोटबंदी पर भी खड़ा होता है कि जब सरकार ने नोटबंदी कर इतना कैश बरामद किया तो फिर से एक बार कुछ कारोबारियों के पास से इतनी रकम कैसे जमा हो गई? अगर हो भी गई तो पीयूष जैन कैसे इस जांच से बच गए? योगी सरकार को चाहिए कि वो पीयूष जैन की भी जांच अच्छे तरीके से कराएं। सवाल कई हैं लेकिन जवाब तलाशना काफ़ी मुश्किल। बहरहाल ये समझना काफ़ी आसान है कि चुनावों में BJP की तरफ से चुनावी बदला लिया जा रहा है और ऐसे कई राज्यों में चुनाव देखे भी गए, इसलिए इसमें विपक्षी दलों के लिए बहुत चौंकाने वाली बात नहीं है। आपको हमारा वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया तो लाइक ज़रूर करें। इसके अलावा अगर आपने Sunnice News को सब्सक्राइब नहीं किया तो तुरंत सब्सक्राइब कर शेयर करें। धन्यवाद।